Hello guys, I am Tamanna, welcome back to my channel. Guys, आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ kalakand की रेसिपी। kalakand जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और सभी को पसंद आता है। तो kalakand मानी बात है, सभी लोग जानते होंगे कि किस चीज़ से बनता है। तो बस गाइस, मैं वो सब कुछ नहीं लेने वाली हूँ, ना ही मैं आज खोया ले रही हूँ, ना ही पनीर और ना ही दूध। अभी आप सोच रहे होंगे तो फिर मैं कैसे बनाने वाली हूँ kalakand. आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ पानी से kalakand बनाना। आप लोग शॉक्ड हो गए होंगे ना कि पानी से kalakand. जी हाँ, आज आप देखेंगे कि हम लोग जो बनाने वाले हैं ना, वो kalakand सिर्फ़ और सिर्फ बनेगा पानी से, वो भी दानेदार, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट बन के रेडी होगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो चलिए सबसे पहले आपको सेट कर लेना है, कोई भी अपने घर का एक कप या बोल ले लीजिए। तो अभी मैंने लिया है एक कढ़ाई और उस कढ़ाई में मैं ऐड कर रही हूँ दो कप पानी। तो याद रखिएगा, कोई भी एक कप, बोल, घर की कटोरी, ग्लास, कुछ भी, सिर्फ एक कोई भी चीज़ आपको सेट करनी है। तो मैंने दो कप लिया है पानी और सेम उसी कप से मैं ले रही हूँ शुगर। तो मैंने दो कप से थोड़ा कम शुगर लिया है। अगर आप मीठा कम पसंद करते हैं तो आप डेढ़ कप लें और नहीं तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वैसे दो कप पानी में डेढ़ कप शुगर परफेक्ट होगी। अभी आपको गैस को ऑन करना है और शुगर को रख देना है अच्छे से मेल्ट होने के लिए। अभी मैंने ये लिया है दही। तो दही आपको कितनी लेनी है, आपको सात से आठ बड़े वाले स्पून फुल ले लेनी है आपको दही। तो ये देखिए मैंने प्लेट में निकाला है, बट हमें इस, इसे अच्छे से फेंटना है, मिक्स करना है, तो परफेक्ट मिक्सिंग नहीं होने पाएगी। तो प्लेट में अगर मिक्स करेंगे तो वो गिरेगा। तो आप ना मिक्सिंग के लिए कोई बोल लें। तो मैंने प्लेट में निकाला ज़रूर है, बट मैं बोल में ही मिक्स करूँगी। तो देखिए इस टाइप से आपको इसे परफेक्ट फेंट लेना है। अच्छा, दही खट्टी नहीं होनी चाहिए। और हाँ, आपको सात से आठ बड़े स्पून भर के ही दही लेनी है। तो इसे परफेक्ट फेंट लेना है। अगर दही आपकी ज़्यादा खट्टी है तो दही की क्वांटिटी थोड़ा सा कम कर दीजिए। इधर देखिए शुगर भी हमारी परफेक्ट मिक्स होने लगी। अच्छा, हमें प्रॉब्लम आती है अगर चाशनी बनानी होती है तो समझ में नहीं आता एक तार की दो तार की कौन सी चाशनी। तो इसमें हमें कोई चाशनी नहीं बनानी, बस इतना करना है कि शुगर जो है अच्छे से वाटर के साथ में डिज़ोल्व हो जाए। तो अभी आप देख रहे हैं एक बॉयल आ गया है, बस इसी स्टेज पे ये दही डाल देना है। तो आपने देखा मेजरमेंट, मैंने वन कप फुल दही लिया है। तो बस क्वांटिटी आपको याद रखनी है कि इतना ही दही लेना है। दही डालने के बाद फ्लेम को मीडियम टू लो करना है और अच्छे से दही को मिक्स कर लेना है। अभी मैं ले रही हूँ मिल्क पाउडर।
तो बस अभी आपको ले लेना है मिल्क पाउडर। तो ये सेम वही कप है जिससे कि वाटर ऐड किया था, शुगर ऐड किया था। तो बस अभी मैं आपको मेज़रमेंट दिखा रही हूँ, मैं डायरेक्ट ले सकती थी कप में, बट मैं आपको दिखा देती हूँ कि देखिए कितना लेना है। तो बस आपको फुल कप लेना है अच्छे से, और यही सेम कप से आपको तीन कप मिल्क पाउडर लेना है। तो अच्छे से फुल भर के आपको ले लेना है। गाइस ये kalakand इतना ज़्यादा डिलीशियस बनता है, जैसे कि आप मार्केट से लाते हैं ना, बिल्कुल सेम वही टेस्ट आता है। और ना ही इसमें आपको ज़्यादा देर परेशान होना पड़ता है कि ढेर सारा दूध लेना, फिर उसे घंटों आपको पकाना, जलाते रहना। जब दूध बहुत देर पकते पकते अपनी क्वांटिटी से कम हो जाता है, फिर उसमें कुछ इंग्रेडिएंट ऐड करना, तो ये सारे प्रोसेस आपको बिल्कुल नहीं करना। बहुत देर आपको मेहनत करने की इसमें कोई भी ज़रूरत नहीं है। बट आपका जो kalakand बनेगा वो बिल्कुल मार्केट जैसा ही बनेगा, जैसे कि आप लोग बाज़ार से kalakand लाते हैं, सेम वही टेस्ट, सेम वही टेक्सचर। तो अभी देखिए मैंने वन कप इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है। अभी ये मैंने वन कप इसमें और ऐड कर दिया है। टोटल आपको थ्री कप इसमें मिल्क पाउडर ऐड करने हैं। मिल्क पाउडर ऐड करने के बाद इसे आपको परफेक्ट मिक्स कर देना है। जो इसमें लम्स हैं उन्हें आपको स्पून की हेल्प से क्रश कर देना है, तोड़ देना है कुछ इस टाइप से। और अभी इस स्टेज पे आपको फ्लेम को हाई कर देना है और हाई फ्लेम पे इसे अच्छे से आपको कुक करना है। तो जिस तरह से आज मैं आप लोगों के साथ में ये kalakand की रेसिपी शेयर कर रही हूँ गाइज़, आप देखिएगा कभी भी मार्केट में जो बनता है ना kalakand, वो सेम ऐसे ही बनता है, बिल्कुल इसी प्रोसेस के साथ में मार्केट में बनाया जाता है। तो अभी आप देख रहे हैं ये पकते पकते देखिए अपनी क्वांटिटी से कम होने लगा है और इसकी थिकनेस भी थोड़ा सा बढ़ने लगी है। तो अभी आप देख रहे हैं जो इसमें साइड में सब लगा है ना, वो सब जितना भी मिल्क पाउडर है ना, ये सभी को हमें स्क्रेप कर लेना है और इसमें मिक्स करते हुए इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। वैसे ये बॉटम में नहीं लगता है, बट फिर भी आप इसे चलाते रहें कि कोई भी रिस्क नहीं लेना है कि थोड़ी सी भी हमने लापरवाही की और हमारी रेसिपी ख़राब हो जाए। तो इसे आप अच्छे से मिक्स करते रहें, चलाते रहें। तो अभी आप देख रहे हैं इसमें छोटे छोटे से बबल्स आना स्टार्ट हो गए हैं। तो बस अभी इसे कुछ देर हमें और कुक करना है कि थोड़ी सी इसमें थिकनेस आ जाए। इसे बहुत ज़्यादा हमें गाढ़ा नहीं करना, बहुत देर तक इसे एकदम गाढ़ा करके नहीं पकाना है, क्योंकि ठंडा होने के बाद में ना ये ऑलरेडी थोड़ा सा थिक हो जाता है। अभी आपको कोई भी एक ट्रे ले लेना है या कोई भी घर का बर्तन ले लें जिसमें कि आपको सेट करना हो। ये जो बच्चों की कॉपी होती है ना, बस ये वही कॉपी मैंने ले ली है और उसे ग्रीस कर लिया है। घी या ऑयल से आप उसे ग्रीस कर लें और ट्रे पे मैंने इसे सेट कर दिया है।
अच्छा, अगर आप चाहें तो आप बटर पेपर ले सकते हैं। तो ये देखिए अभी ये बैटर ठंडा हो चुका है। तो बस हमें इसे इतना ही ठंडा है, हल्का सा लुकवार्म बस जैसा रहना चाहिए, पूरा इसे टोटली ठंडा भी नहीं करना है। तो बस अभी ये थोड़ा सा हल्का सा लुकवार्म है, तो इसे हमें ग्रीस किए हुए पेपर के ऊपर डाल देना। अच्छा, अगर आप चाहें ना तो घर का अपने कोई बर्तन या बच्चों का लंच बॉक्स या आपके पास में अगर कोई ऐसी ट्रे या ऐसा बर्तन हो या केक टीन जैसे आती है ना, उसमें भी आप चाहें ना जमाना ही सेट करना तो आप कर सकते हैं। तो अभी ये मैं, मैंने घर की नॉर्मल ट्रे ली है और इस एक पेपर को ग्रीस करके उसी के ऊपर मैं इसे अच्छे से फैला रही हूँ। तो बस इस टाइप से आपको पूरा फैला देना है और फिर इसे आपको अपने टाइम के अकॉर्डिंग थर्टी मिनट या वन आवर के लिए रख देना है फ्रिज में। तो एक घंटे के अंदर या थर्टी मिनट के अंदर ये सेट हो जाता है परफेक्ट। तो इसे ठंडा करने के बाद में ही हम लोग कट करेंगे। तो गाइज़ आज की ये kalakand की रेसिपी कैसी लग रही है, I hope कि आप लोगों को पसंद आ रही हो। पसंद आ रही हो ना तो फैमिली एंड फ्रेंड के साथ में ज़रूर शेयर करिएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए और कर लिया so thank you so much. Bell icon को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन आप लोगों तक टाइम टू टाइम पहुंचती रहे। तो अभी आप देख रहे हैं ये परफेक्ट सेट हो गया है। फ्रिज से निकालने के बाद देख लीजिए कुछ ये इस टाइप का है। तो मैंने ना इसे पूरा एक घंटा भी नहीं रखा, मैंने थोड़ा जल्दी निकाल लिया है। तो ये देखिए, अगर आप पूरा टोटल एक घंटा रखते तो ये अच्छे से और ड्राई हो जाता। अभी मैं इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स स्प्रिंकल कर रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स ना आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं जो आपको पसंद हो, और बस इस टाइप से आप इसे कट कर लें। तो देखिए कट करने के टाइम आपको समझ में आ रहा होगा ना कि कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट kalakand बन के रेडी हुआ है कि नाइफ़ से कट कर रही हूँ तो एकदम समझ में आ रहा है बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट है। नाइफ़ बिल्कुल आराम से एकदम ईजिली इसके अंदर जा रही है। तो ये जितना सॉफ्ट है ना, बस ऐसा बना है कि माउथ मेल्टिंग है। आप इसे मुंह में रखेंगे ये घुल जाएगा, इतना ज़्यादा ये डिलीशियस, इतना ज़्यादा ये सॉफ्ट है, बिल्कुल दानेदार बन के रेडी हुआ है, बिल्कुल ही मार्केट स्टाइल। ये देखिए। अच्छा, अगर आपके पास में रोज़ पेटल हो ना तो इसकी गार्निशिंग थोड़ा सा आप रोज़ पेटल के साथ भी करें। थोड़ा सा इसके ऊपर पिस्ता या आमंड्स, जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद हो ना, आप स्प्रिंकल कर सकते हैं। और अगर आप लाइक करते हो ना तो कुक करने के टाइम इसके अंदर भी आप स्प्रिंकल कर सकते हैं। बट जो रियल में kalakand होता है ना, उसके अंदर ड्राई फ्रूट्स नहीं ऐड होते हैं। तो मैं बना रही थी बिल्कुल मार्केट स्टाइल, तो मैंने इसके अंदर ऐड नहीं किया, बट आप लाइक करते हो तो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं।
तो बस इस टाइप से कुछ ड्राई फ्रूट्स मैं इसके ऊपर स्प्रिंकल कर रही हूँ। ये टूटी फ्रूटी है जो कि मैंने इसका वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर किया है, ये होममेड है। आपने नहीं देखा तो एक बार ज़रूर से ज़रूर चैनल को विज़िट करें। हो सकता है आपके अकॉर्डिंग जैसे कि आप चाहते हो वैसे की वीडियोस आपको मेरे इस चैनल पे मिल जाएं। तो अभी आप देख रहे हैं इसका लुक देखिए, इसका टेक्सचर देखिए, बिल्कुल ही ये दानेदार kalakand बन के रेडी हुआ है, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस। बट मेरी तारीफ़ करने से कुछ नहीं होता, एक बार आप इस रेसिपी को फॉलो करें, ख़ुद बनाएं। और जैसे कि rakshabandhan आ रहा है या कोई भी फेस्टिवल आ रहे हों या आपके घर में मेहमान आ रहे हों, तो ये 10 मिनट में झटपट बनने वाली रेसिपी है। तो किसी भी टाइम आप इसे बना सकते हैं, चाहे त्यौहार पे बनाएं या जब आपका दिल करे तब बनाएं। और बनाने के बाद में आप इसे खाएंगे और फिर अपना फीडबैक मेरे साथ में शेयर करिएगा कि आपका kalakand कैसा बना। ओके गाइस, फिर मिलती हूँ, टिल then bye.